धर्म कर्म जीवन संस्कार, कैसा रहेगा आज आपका हाल? क्या कहता है आपका राशिफल? देखिए bharataaj के साथ आज का राशिफल। मेष राशिफल। आशावादी बने और उजले पक्ष को देखें। आपका विश्वास और उम्मीद आपकी इच्छाओं और आशाओं के लिए नए दरवाजे खोलेगी। आपकी कोई पुरानी बीमारी आज आपको परेशान कर सकती है, जिसकी वजह से आपको हॉस्पिटल भी जाना पड़ सकता है और आपका काफ़ी धन भी खर्च हो सकता है। उस रिश्तेदार को देखने जाएं जिसकी तबीयत काफ़ी समय से ख़राब है। आज आपका प्रेमी अपने मनोभावों को आपके सामने खुलकर नहीं रख पाएगा, जिसकी वजह से आपको खिन्नता होगी। आज आपके पास अपनी धनार्जन की क्षमता को बढ़ाने के लिए ताकत और समझ दोनों ही होंगे। यात्रा के मौक़ों को हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। जीवन साथी से बहुत ज़्यादा उम्मीदें रखना आपको वैवाहिक जीवन में उदासी की तरफ ले जा सकता है। उपाय, फलदार पौधे लगाना पारिवारिक जीवन के लिए बहुत शुभ है। वृष राशिफल। आप खुद को ऊर्जा से सराबोर महसूस करेंगे, लेकिन काम का बोझ आप में खींच पैदा करेगा। आपकी कोई पुरानी बीमारी आज आपको परेशान कर सकती है, जिसकी वजह से आपको हॉस्पिटल भी जाना पड़ सकता है और आपका काफ़ी धन भी खर्च हो सकता है। जीवन साथी के साथ अपने रिश्तों में तनाव दूर करने के लिए अच्छा दिन है। रिश्ते की इस नाजुक डोर से जुड़े दोनों ही लोगों को इसके लिए समर्पित होना चाहिए और एक दूसरे के लिए दिल में यकीन और प्यार होना आवश्यक है। हालात ठीक करने की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लें और सकारात्मक तौर पर पहल करें। विवादित मुद्दों को उठाने से बचें। अगर आप आज डेट पर जा रहे हैं तो आपको कामकाज के मोर्चे पर आज का दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। टीवी, मोबाइल का इस्तेमाल गलत नहीं है, लेकिन आवश्यकता से ज़्यादा इनका उपयोग आपके ज़रूरी समय को ख़राब कर सकता है। लंबे समय से कामकाज का दबाव आपके वैवाहिक जीवन के लिए कठिनाई खड़ा कर सकता है, लेकिन आज सारी शिकायतें दूर हो जाएंगी। उपाय, अपने प्रेमी या प्रेमिका से मिलने जाते वक्त उन्हें पीले फूल अवश्य दें, इससे प्रेम संबंध मजबूत होंगे।
मिथुन राशिफल, सुकून हासिल करने के लिए कुछ पल करीबी दोस्तों के साथ बिताएँ। अपने खर्चों पर काबू रखें और आज हाथ खोलकर व्यय करने से बचें। घरेलू मोर्चे पर समस्या खड़ी हो सकती है, इसलिए तोल मोल कर ही बोले। अपने प्रिय के लिए बदले की भावना से कुछ हासिल नहीं होगा। बजाय इसके आपको दिमाग शांत रखना चाहिए और अपने प्रिय को अपनी सच्चे जज्बात से परिचित कराना चाहिए। आज किए गए निवेश काफ़ी फायदेमंद साबित होंगे, लेकिन आपको भागीदारों से विरोध का सामना करना पड़ सकता है। समय का सदुपयोग करना सीखें। यदि आपके पास खाली वक्त है तो कुछ रचनात्मक करने की कोशिश करें। वक्त को बर्बाद करना अच्छी बात नहीं है। आस पड़ोस की किसी सुनी सुनाई बात को लेकर आपका जीवन साथी तिल का ताड़ बना सकता है। उपाय, प्रेमी या प्रेमिका को हरे रंग के कपड़े गिफ्ट में देने से प्रेम संबंध मजबूत होंगे। कर्क राशिफल, आज आप खुद को सुकून में और जिंदगी का लुत्फ उठाने के लिए सही मनोदशा में पाएंगे। आप घूमने फिरने और पैसे खर्च करने के मूड में होंगे, लेकिन अगर आपने ऐसा किया तो बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। जिन लोगों से आपकी मुलाकात कभी-कभी ही होती है, उनसे बातचीत और संपर्क करने के लिए अच्छा दिन है। संभव है कि कोई आपसे अपने प्यार का इजहार करे। दूसरों को ऐसा काम करने के लिए बाध्य न करें जो आप स्वयं नहीं करना चाहते। आज आप बिना किसी वजह के कुछ लोगों के साथ उलझ सकते हैं। ऐसा करना आपके मूड को ख़राब करेगा, साथ ही इससे आपका कीमती समय भी बर्बाद होगा। आज के दिन आपके और आपके जीवन साथी के लिए गहरी आत्मीयतापूर्ण बातों का सही समय है। उपाय, आर्थिक स्थिति को बेहतर करने के लिए ओम नील वर्णाय विद्महे सही के काय धीमहि तनो राहु प्रचोदयात इस मंत्र का ग्यारह बार उच्चारण करें। सिंह राशिफल, रचनात्मक शौक आज आपको सुकून का एहसास कराएंगे। उधार मांगने वाले लोगों को नज़रअंदाज करें। आज आपको अपने होशियारी और प्रभाव का उपयोग संवेदनशील घरेलू मुद्दों को हल करने के लिए करना चाहिए। आपको उदार और स्नेह से भरे प्यार का तोहफा मिल सकता है। व्यावसायिक साझेदार सहयोग करेंगे और आप साथ मिलकर टलते आ रहे कामों को पूरा कर सकते हैं। घर पर मिले किसी पुराने सामान को देखकर आज आप खुश हो सकते हैं और सारा दिन उस सामान को साफ करने में बिता सकते हैं। वैवाहिक जीवन को अधिक सुखमय बनाने के आपके प्रयास उम्मीद से ज़्यादा रंग लाएंगे। उपाय, भैरव जी पर मदिरा चढ़ाने से आर्थिक स्थिति बेहतर होगी।
कन्या राशिफल, खुशनुमा जिंदगी के लिए अपना जिद्दी और अड़ियल रवैया दरकिनार करें, क्योंकि इससे सिर्फ समय की बर्बादी ही होती है। आज बिना किसी की मदद के ही आप धन कमा पाने में सक्षम होंगे। सामाजिक उत्सवों में सहभागिता का मौका है जो आपको प्रभावशाली व्यक्तियों के संपर्क में लाएगा। आज आप अपने प्रेमी के साथ कहीं घूमने का प्लान बनाएंगे, लेकिन किसी ज़रूरी काम के आने की वजह से ये प्लान कामयाब नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच कहासुनी हो सकती है। आज किए गए निवेश काफ़ी फायदेमंद साबित होंगे, लेकिन आपको भागीदारों से विरोध का सामना करना पड़ सकता है। आज आप ऑफिस से घर वापस आकर अपना पसंदीदा काम कर सकते हैं। इससे आपके मन को शांति मिलेगी। जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर आप चिंतित रह सकते हैं। उपाय, मांसाहार का त्याग करने से स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। तुला राशिफल, आज के दिन आराम करना ज़रूरी साबित होगा, क्योंकि आप हाल ही के दिनों में भारी मानसिक दबाव से गुजरे हैं। नई गतिविधियां और मनोरंजन आपके लिए विश्राम करने में सहायक सिद्ध होंगे। इस राशि के कारोबारियों को आज अपने घर के उन सदस्यों से दूर रहना चाहिए जो आपसे पैसा मांगते हैं और फिर लौटाते नहीं हैं। जितना आपने सोचा है आपके दोस्त उससे ज़्यादा मददगार साबित होंगे। आपका प्रेमी आज आपकी बातों को सुनने से ज़्यादा अपनी बातें कहना पसंद करेगा, जिसकी वजह से आप थोड़े खिन्न हो सकते हैं। साझेदारी में किसी नई परियोजना को शुरू करने के लिए ये अच्छा दिन है। इससे सभी को मुनाफा होगा, लेकिन साझेदार से हाथ मिलाने से पहले भली भांति विचार कर लें। आज पूरे दिन आप खाली रह सकते हैं और टीवी पर कई फिल्में और प्रोग्राम देख सकते हैं। आप और आपका हमदम एक दूसरे से आज एक दूसरे की खूबसूरत भावनाओं का इजहार करेंगे। उपाय, चांदी की चेन गले में धारण करने से नौकरी या बिजनेस में सफलता मिलेगी। वृश्चिक राशिफल, ध्यान और आत्मचिंतन लाभदायक सिद्ध होगा। अगर आप लोन लेने वाले थे और काफ़ी दिनों से इस काम में लगे थे तो आज के दिन आपको लोन मिल सकता है। आज आपको अपनी होशियारी और प्रभाव का उपयोग संवेदनशील घरेलू मुद्दों को हल करने के लिए करना चाहिए। मोहब्बत के मोर्चे पर आज आपकी तूती बोलेगी, क्योंकि आपका महबूब आपकी रसिक कल्पनाओं को अमली जामा पहनाने के लिए तैयार है। नए कामों को पूरा करने में महिला सहकर्मियों का भरपूर सहयोग मिलेगा। जो लोग बीते कुछ दिनों से काफ़ी व्यस्त थे, उन्हें आज अपने लिए फुर्सत के पल मिल सकते हैं। अपने जीवन साथी के साथ आज आप एक शानदार शाम गुजार सकते हैं। उपाय, शराब के सेवन से मंगल बिगड़ता है, इसलिए पारिवारिक सुख हेतु इसका त्याग करें।
धनु राशिफल, आज के दिन ऐसी चीज़ों पर काम करने की ज़रूरत है जो आपकी सेहत में सुधार ला सकती है। जिन लोगों ने किसी रिश्तेदार से पैसा उधार लिया था, उनको आज वो उधार किसी भी हालत में वापस करना पड़ सकता है। दोस्त और घर वाले आपको प्यार और सहयोग देंगे। आपकी शोहरत बढ़ेगी और आप आसानी से दूसरे लिंग के लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करेंगे। व्यापारियों के लिए अच्छा दिन है। व्यवसाय के लिए अचानक की गई कोई यात्रा सकारात्मक परिणाम देगी। खाली वक्त का आज आप सदुपयोग करेंगे और उन कामों को पूरा करने की कोशिश करेंगे जो बीते दिनों पूरे नहीं हो पाए थे। रोजमर्रा की शादीशुदा जिंदगी में आज का दिन लजीज मिठाई जैसा है। उपाय, सतनाजे की रोटी बनाकर पक्षियों में डालने से आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। मकर राशिफल, आपका दानशीलता का व्यवहार आपके लिए छुपे हुए आशीर्वाद की तरह सिद्ध होगा, क्योंकि ये आपको शक, अनास्था, लालच और आसक्ति जैसी खराबियों से बचाएगा। अगर आपने अपने घर के किसी सदस्य से उधार लिया था तो आज उसे लौटा दें, नहीं तो वो आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर सकता है। ऐसे दोस्तों के साथ बाहर जाएं जो सकारात्मक और मददगार स्वभाव के हैं। आज हो सकता है कि पहली नज़र में ही आपको कोई पसंद कर ले। काम में मन लगाएं और जज्बाती बातों से बचें। जो लोग बीते कुछ दिनों से काफ़ी व्यस्त थे, उन्हें आज अपने लिए फुर्सत के पल मिल सकते हैं। थोड़ी सी कोशिश करें तो ये दिन आपके वैवाहिक जीवन के सबसे विशेष दिनों में से एक हो सकता है। उपाय, जेब में हरे रंग का रुमाल रखना आर्थिक स्थिति के लिए शुभ है। कुंभ राशिफल, जो धुंध आपके चारों तरफ छाई हुई है, आपकी प्रगति को वो बाधित कर रही है, उससे बाहर निकलने का समय है। रुका हुआ धन मिलेगा और आर्थिक हालात में सुधार आएगा। दोस्त और रिश्तेदार साथ में ज़्यादा वक्त बिताने की मांग करेंगे, लेकिन ये सभी दरवाजे बंद करके राजसी आनंद लेने का समय है। अपने रोमांटिक ख्यालों को हर किसी को बताने से बचें। जो लोग विदेश व्यापार से जुड़े हैं, उन्हें आज मन माफिक फल मिलने की पूरी उम्मीद है। इसके साथ ही नौकरी पेशा से जुड़े इस राशि के जातक आज अपनी प्रतिभा का पूर्ण इस्तेमाल कार्यक्षेत्र में कर सकते हैं। खाली वक्त का सही इस्तेमाल करना आपको सीखना ही होगा, नहीं तो जीवन में आप कई लोगों से पीछे रह जाएंगे। उबाऊ होती शादीशुदा जिंदगी के लिए कुछ रोमांच ढूंढने की ज़रूरत है। उपाय, प्रेमी प्रेमिका से मिलने जाने से पहले केसर का तिलक मस्तक पर लगाएं, इससे लव लाइफ अच्छी रहेगी।
मीन राशिफल, भले ही आप उत्साह से लबरेज हों, फिर भी आप आज किसी ऐसे की कमी महसूस करेंगे जो आज आपके साथ नहीं है। आर्थिक जीवन में आज खुशहाली रहेगी। इसके साथ ही आप कर्जों से भी मुक्त हो सकते हैं। ऐसे काम करें जिनसे आपको खुशी मिले, लेकिन दूसरों के मामलों में दखलंदाजी करने से बचें। व्यक्तिगत संबंध संवेदनशील और नाजुक रहेंगे। ये उन उम्दा दिनों में से एक दिन है जब कार्यक्षेत्र में आप अच्छा महसूस करेंगे। आज आपके सहकर्मी आपके काम की तारीफ करेंगे और आपका बॉस भी आपके काम से खुश होगा। कारोबारी भी आज कारोबार में मुनाफा कमा सकते हैं। कर्मकांड, हवन, पूजा पाठ आदि का आयोजन घर में होगा। आप अपने जीवन साथी को समझने में गलती कर सकते हैं, जिसकी वजह से सारा दिन उदासी में गुजरेगा। उपाय, स्टील या लोहे के बनी कोई भी धातु अपने प्रेमी या प्रेमिका को भेंट करने से प्रेम संबंध अच्छा रहेगा।
डिस्क्लेमर, यहाँ दी गई जानकारी सामान्य मान्यताओं और जानकारियों पर आधारित है। bharataaj इसकी पुष्टि नहीं करता।